सब्सक्राइब कोंसे नहीं है कुछ विलोंग शब्दा आज मैं और लेखरें युण आपके हिए उनके भी हम पढ़ते हैं जिकें तो आपको ये विलोंग शब्दी तो मैंने दो वीडियो में दास्ट में पढ़ाए हैं, वो भी लग कर ले हैं, और ये भी याद कर ले हैं, चलिए तो देखते हैं, वीर, वीर का विलोंग शब्दी क्या होगा, कायर, वीर का कायर, नेक्स्ट है, आस्तिक, आस्तिक का नास्त कि這個是 business आस्तिक प्रोजुन है जोenerे रखता रखता रहे है बबान के वर्मात्मा में आस्ता रखता है वह आस्तिक है और मास्तिक में है जो आस्ता नहीं रखता मेहगा कोई पस्तू कोई चीश बहुत महेंगी होती है और उसका उटेखा कहँ है सस्ता दाय धाए या निन राइट और उसका उन्टा क्या होगा बाइट राइट लेक्ट होते हैं वोई वालत रहे हैं ठीकिए नेफ्स पे हमारा शब्द है अपमान अपमान का आग पता है ना अपमान कर देना किसी दा मान नुटा देना तो अपमान का उल्डा क्या होगा? संबान देना, ठीक है? मान करना, संबान संभाइब अपमान का उल्ड़ा शब्द होगा याने कि इसका विलॉम शब्द होगा संभाइब सच सच का मतलब बोता है सत्य जो है वैसा ही है आप उसमें कुछ मिलावट नहीं करेंगी सच सच का उल्ड़ा अर्भ देने वाला शब्द क्या होगा सच का क्या होगा जूद तच याने सबते हैं जूट हमें हमेशे क्या बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए? सच, कभी हमें जूट? नेच्स हमें लिखित, लिखा हुआ, और मुखित लिखित कर चाहिए हुआ हुआ, मोखित आप इसको लिख देंते हैं मोखित तो तैर नहीं आएगा यहाँ पे कहीं आएगा तो लिखित यानि लिखा हुआ मोखित यानि बोला हुआ काला का सफेद काला का उटार का दिने वाला शर्त क्या होगा सफेद अब देखें सफेद का क्या होगा काला मोखित का लिखित और लिखित का मोखित मैंने आपको लास्ता की बतायाता है कि अगर आपको मोखित का कुछ दिया जाए तो आप रिखित लिखित का कुछ दे जाए तो मुखी, जूट का कुछ दे जाए तो सच और सच का कुछ दे जाए तो जूट, सम्मान का अपमान होगा और अपमान का सम्मान होगा, इसी तरह बाएं का दाएं का दाएं का बाएं, सस्ता का महें का महें का सस्ता, आस्तिक का नास्तिक और नास् यहां पर सम्मान दे दिया है, तो सम्मान का क्या होगा, अप्मान होगा?